Welcome back नाज़रीन, आप देख रहे हैं Healthy Cooking आमना के साथ और यहाँ पे CHICKEN NOODLE SOUP आज हमारी जो Healthy रेसिपी है वो मैंने आपके लिए सर्व की। इसमें हमने सिर्फ चिकन स्टॉक शामिल किया था अप्रॉक्सीमेटली 500 ml और इस हिसाब से 300 ग्राम्स चिकन नूडल्स हमने ऑलरेडी जो उबले हुए नूडल्स थे वो शामिल किए थे और उससे पहले आपको पूरी रेसिपी पता थी और उसमें हमने रेसिपी कार्ड भी चलाया था और मैंने आपको रिकैप भी दिया था। दोबारा आपको बता दूंगी, इसमें गाजरें और इसमें तेज़ पत्ता, थोड़ा सा थाइम, थोड़ा सा लहसुन और एक अदद प्याज का मिक्सचर था और इसमें हमने चिकन स्टॉक शामिल किया और नमक और काली मिर्च और उसको थोड़ा सा उबाला ताकि अच्छी तरह सारा जो फ्लेवर है सारी वेजिटेबल्स का वो सारा जज्ब हो जाए, चिकन स्टॉक में आ जाए और उसके बाद नूडल्स हमने शामिल किए। और नाज़रीन ये एक बहुत फिलिंग चीज़ है। आपको पता है कि अगर डाइट में इसका इजाफ़ा हो, सूप्स का इजाफ़ा ना हो तो डाइट बिल्कुल अपसेट हो जाए, बिल्कुल दरहम बरहम हो जाए। लेकिन यहाँ पे डाइट में सूप्स का बहुत ज़्यादा वो पार्ट प्ले करते हैं क्योंकि वो अपने जो सूप्स हैं वो आपके पेट को काफ़ी देर भरा हुआ रख सकते हैं, भरा हुआ रखते हैं और आपकी भूख की जो इंटेंसिटी है वो उसको कम कर देते हैं और आपको सारी न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन पहुंचाते हैं, यानी कि सारी मिनरल्स और विटामिन्स और उसमें सारी जो ताकत होती है। अब आप देखें CHICKEN NOODLE SOUP में कार्बोहाइड्रेट्स का भी ब्लेंड है, प्रोटीन भी है क्योंकि इसमें चिकन भी है और इसमें वेजिटेबल्स भी है। इससे अच्छी क्या बात हो सकती है, इससे अच्छा ब्लेंड आपको कहाँ मिल सकता है। और इतना ज़्यादा होलसम, इसमें ना तेल है, आ, चिकन स्टॉक में ये बना हुआ है, सिर्फ दो टेबलस्पून तेल में तैयार किया, तो ये बहुत ज़्यादा सेहतमंद कंसिडर किया जाता है हार्ट Healthy पेशेंट्स के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए, ज़ाबतीज़ के लिए, किसी भी एलिमेंट में। और आपने ये ज़रूर सुना होगा कि जब भी इंसान को फ्लू या नज़ला ज़ुकाम होता है तो हमेशा डॉक्टर्स कहते हैं यखनी की का सूप, सूप देना चाहिए। लेकिन अब आपको पता है कि रिसर्च जैसे जैसे और भी ज़्यादा बढ़ रही है दुनिया भर में, डॉक्टर्स कहते हैं कि CHICKEN NOODLE SOUP से अच्छी चीज़ है ही नहीं आपके फ्लू में, क्योंकि ये आपके सारे जो, जो आपकी जो एयरवेव्स हैं उनको क्लियर करता है लंग्स में, खांसी ज़ुकाम में, और आपके पूरा जो, जो सारा ई एन टी का जो आपका पूरा सिस्टम है उसको सारा क्लियर अप कर देता है। तो नाज़रीन ये बहुत होलसम फूड है, ये बहुत रिच फूड है, ये बहुत मज़ेदार किस्म का सूप है और ये एक कंप्लीट मील है। इसमें सारे ऐसे अज्जा हैं जो पूरी कंप्लीट मील के आ, को आप बिल्कुल इसको आ, ऐसे टर्म कर सकते हैं कि इसमें आपको और कोई चीज़ का इजाफा नहीं करना to have a complete meal. तो ये इसके साथ और कोई चीज़ बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हमेशा मंडे, वेडनेसडेज और फ्राइडेज़ को आप सब के लिए एक सरप्राइज़ रेसिपी होती है, और वो कौन सी होती है? आज की हमारी सरप्राइज़ रेसिपी है CHATKHAAR की MINT CHUTNEY के साथ हम बना रहे हैं बहुत मज़ेदार वेजी रैप्स। अच्छा, वेजी रैप्स जो हैं इनमें सिर्फ सब्जियों का और ब्रेड का इस्तेमाल किया जाएगा, इसमें हम कोई प्रोटीन इस्तेमाल नहीं करेंगे। और CHATKHAAR ने, नौरस ने एक बहुत ज़बरदस्त मुनफरिद लाइन अभी इंट्रोड्यूस की है जो कि है CHATKHAAR की चटनियाँ, जिन्होंने आपकी टेबल को बिल्कुल एक चार चांद लगा देगा और आपकी ज़िंदगी बहुत आसान कर दी है। नौरस ने, CHATKHAAR ने ये बॉटल्स और ये सॉसेस बना के, इसमें हर किस्म का सॉस है, Thai chilli sauce, honey mustard sauce, इसमें मिंट सॉस, ग्रीन चिली चटनी, इमली की चटनी। अब रमज़ान भी आ रहा है तो हमें कोई चटनीज बनाने की घर में पहले से ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे साथ CHATKHAAR है। यहाँ पे ये बहुत मज़ेदार वेजी रैप की रेसिपी आप ज़रूर नोट कीजिए। और यहाँ पे हम इसको बनाएंगे ब्रेड के साथ। दो स्लाइसेस आप ब्रेड ले लीजिए और पहले आप उसको अच्छी तरह मक्खन लगा लीजिए। यहाँ पे करीब रख लेती हूँ ताकि आपको अच्छी तरह क्लियरली नज़र आ सके। अच्छी तरह आपने बच्चों को वैसे ये रेसिपी बहुत मज़े की लगेगी, खैर बड़े भी बहुत शौक से खाएंगे। मिंट तो एक MINT CHUTNEY पुदीने की तो इतनी ठंडी ठंडी, स्पेशली गर्मी के मौसम में और चाय के टाइम पे हमेशा कुछ मज़े का खाने को दिल करता है। तो आप बनाइएगा ये बहुत मज़ेदार वेजी रैप्स CHATKHAAR की MINT CHUTNEY के साथ। अच्छा जी, यहाँ पे ये हमने CHATKHAAR की MINT CHUTNEY एक छोटे से बोल में डाल लेते हैं ताकि आसानी से हम अप्लाई कर लें। अच्छा जी, अब आपने इसको अच्छी तरह स्प्रेड करना है, दोनों साइड्स पे कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही रिफ्रेशिंग। वैसे आप चाहें तो अगर सब्जियां ना डालना चाहें और सिर्फ मिंट और बटर की चटनी सैंडविचेस भी बिल्कुल हो सकते हैं। यहाँ पे आपने खीरा रखा, और थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा हमने प्याज रखा, एक से दो अदद टमाटर और थोड़ा सा चुकंदर, और इस पे हम शामिल करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और ज़रा सा नमक। अब देखें ये कितना ज़्यादा मज़ेदार और Healthy रख रहा है। और यहाँ पे हम इस सैंडविच को बंद करेंगे और इसको ज़रा सा बीच में से इसके दो हिस्से कर लेंगे ताकि एक आपको साइड जो है वो हम दिखा सकें, ताकि आपको क्लियरली बिल्कुल पता लग सके कि इसके अंदर ये इतनी रिच और मज़ेदार वेजिटेबल्स को अच्छी तरह आप इसको व्यू कर सकें। इसको मैं यहाँ पे रख देती हूँ ताकि आपको क्लियरली नज़र आ सके चिकन नूडल्स के साथ। ये बहुत ही मज़ेदार और एक नए जायके के साथ आप इसको तैयार कीजिएगा। आज की हमारी जो स्पेशल हमारी आज की जो हमारी स्पेशल रेसिपी है, इसको आप ज़रा सा ऐसे देख लीजिए। यहाँ पे इसको मैं आपके लिए सर्व करूँगी। बहुत ही आसान, आपने देखा कि कितनी सिंपल सी रेसिपी है और सिंपल सी रेसिपीज़ का ही तो मज़ा आता है क्योंकि ज़्यादा वक्त किचन में नहीं लगता। कौन बोल रहा है जी हमारे साथ? हमारे साथ एक कॉलर हैं, कौन है हमारे साथ?
जी अस्सलाम वालेकुम, मैं मिसेस असद बात कर रही हूँ।
जी जी मिसेस असद, कैसी हैं आप?
आमना, बहुत शुक्र अल्लाह का शुक्र अल्लाह का।
ठीक हैं?
और आप सोचे कि मैं तीन तीन घंटे डेली आपको कॉल मिला रही हूँ और मिल नहीं रही।
I am so sorry,
माशाल्लाह आपका प्रोग्राम इतना पॉपुलर है और माशाल्लाह इतना अच्छा जा रहा है ना आपका प्रोग्राम, और लोगों की कॉल सुन के इतनी दिल को हिम्मत हो रही है ना कि हाँ वाकई भी हम भी कर सकते हैं कुछ।
thank you very much Mrs Asad, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल कर सकते हैं मिसेस असद, हम आपके साथ हैं, मैं आपके साथ हूँ, हम आपका वज़न कम करेंगे, आप क्यों फिक्र करती हैं?
जी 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 आमना, मैंने आपको कहा था ना कि मेरी बेटी कैलिफोर्निया में पढ़ी, मैंने दस दिन पहले कॉल।
जी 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 जी, हम हम उसी सिलसिले में हम बात भी आपसे करना चाह रहे थे। I think कुछ बीच में आपको हमने राब्ता भी करने की कोशिश की थी, शायद हुआ नहीं।
जी
आ, बताइए मुझे।
जी, मैंने बेटी का ईमेल एड्रेस तो आपको लिखवा देती हूँ। आई जी जी I love Goheer, A Y I L A I L A G O H double E R Goheer
अच्छा, आप मुझे लिखवा दीजिए, मैं उनसे डायरेक्टली राब्ता कर लूँगी। A Y G G O H
G double E R G at live live dot com.
double E R, अच्छा, at ji, अच्छा ठीक है। आ, मैं दोबारा से कहूँगी, आईलाना A A Y I L A one word है ना?
Ji I. जी। जी जी। जी जी बिल्कुल आइला
G G O H double E R ठीक है, ये एक वर्ड है एट लाइव डॉट कॉम ठीक है, ये आज ही उनसे कह दीजिएगा कि आज ही रात को उनकी सुबह, वो अमेरिका में होती है ना, शायद मुझे याद है।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। हाँ जी जी बिल्कुल, जी जी।
हाँ तो वो उनको कहिएगा कि आज रात को उनकी सुबह उनको मेरे से एक ईमेल आएगी और फिर वो हमारा राब्ता हो जाएगा और फिर मैं उनको जैसे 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 उनको गाइड करने की ज़रूरत होगी, मैं उनको गाइड करती रहूँगी।
जी। जी जी। जी जी जी। आमना आप यकीन करें कि मैं सारी ज़िंदगी आपकी शुक्रगुजार रहूँगी कि मैं इतनी परेशान हूँ कि आप सोच नहीं सकते।
नहीं, प्लीज़ इस तरह नहीं कहिएगा। नहीं, आप बिल्कुल परेशान ना हो, अब आप समझें कि आपने अपनी परेशानी मुझे दे दी है और आप बिल्कुल रिलैक्स होके बैठ जाएं और आलिया से मैं बिल्कुल आयला से आज रात को बात करके उनसे पूरा आ, आ, जो बैकग्राउंड उनकी पूरी मेडिकल हिस्ट्री भी मैं नोट करूंगी और उसके बाद हम उनको गाइड करेंगे सीरियस तरीके से कैसे उन्होंने जो है डाइट को फॉलो करना है।
जी भाई thank you so much. जी। जी जी। जी जी जी। जी जी। जी बिल्कुल।
आपने मुझे बताया कि वज़न गिराना उनके लिए मुश्किल हो रहा है, उन्होंने बहुत डाइट प्लान्स को फॉलो किया।
जी जी बिल्कुल।
अमेरिका में तो बहुत से डाइट प्लान्स होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीज़ सही नहीं हो रही, तो वो हम मैं डिटेल में पता करेंगे और इंशाल्लाह उनका वज़न इंशाल्लाह तीन चार महीने में बिल्कुल कम हो जाएगा।
हाँ जी। गलती है। जी बिल्कुल। जी। इंशाअल्लाह।
आप देख, आप बिल्कुल फिक्र नहीं कीजिएगा।
अच्छा बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।
Thank you very much ji for calling, बहुत शुक्रिया आपका। इतनी दूर से हम सबको हमसे राब्ता किया जा रहा है और आ, मैं यही कह सकती हूँ कि आप सबकी हौसला अफजाई का बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, यहाँ पे हम लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहेगा and we'll be right back.